नागपूर से हैं सुरेखा जी स्वागत है आपका जी नमस्कार मैम जैहिन स्वागत सुरेखा जी गार कि जी नमस्कार करें ती तागे पिसाब में गार्ट जमति और गार्ट जमते न पिसाब रूच जाता है इस तो आपधर होगाता है जी कि अश्याब में आपकी ठीक है अब उमर कितनी हैं आपकी मेरे पती की है वो मेरे पच्चास मान देखे ये गुदूद होते हैं ग्लैंट्स होते हैं जो बड़े हो जाते हैं उनसे ये परिशानी होती है पिशाब के रुखने की और बहुत सी बीमारियां तकलीफ से आना पिशाब दर्द से जलन से आना तो असान इलाज है आप कर लें एक चुटकी नमक जैतुन लें और पानी में मिला दें एक चुटकी नमक जैतुन पानी में मिला दें एक गिलास में या दो गिलास में और अलसी आप जानते होंगे अलसी क्या होती है अलसी फ्लैक्सीद को कहते हैं फ्लैक्सीद एक तिलहन मैं ऐसे एक अन है जो फ्लैक सीट कहा जाता है इसे तो अलसी को दो तीन सो गिराम खरीद लें साफ सूफ करके हलका सा भून कर ज्यादा नहीं भूनना हलका सा भूनें और पॉडर बना के रख लें एक दिन में आदा चमच अलसी खाएं और एक चुटकी नमक जैतुन असली पानी में मिलाक और इस से आप इस पानी को पी लें अलसी का कर आपकी ये समस्या अच्छी होना मुम्किन है जी